अध्धाय आठ श्लोक नमबर तेरा अर्थात इस योगा अभ्यास में इस्थित होकर तथा अक्षरों के परमसंयोग यानि ओंकार का उच्चारण करते हुए यदि कोई भगवान का चिंतन करता है और अपने शरीर का त्याग करता है तो वह निश्चित रूप से अध्धात्मिक लोकों को प्राप्त हो जाता है अनन्य चेता सततम यो माम स्मरति नित्य शह तस्या हम सुलभ पार्थ नित्य युक्तस्य योगी नहा अध्धाय आठ श्लोक नमबर चौध है अर्थात है अर्जुन जो अन्यन भाव से निरंतर मेरा स्मरन करता है उसके लिए मैं सुलभ हूँ क्योंकि वह मेरी भक्ती में प्रवत्त रहता है